समाज की बेटी को नहीं मिला उचित न्याय तो साहू समाज गुना से भोपाल कूच कर मुख्यमंत्री निवास का करेगा घेराव। जी हां, गुना साहू समाज के प्रदेश से आए हुए पदाधिकारियों ने पत्रकारों से चर्चा करते हुए बताया कि साहू समाज की बेटी पर और उनके परिवार पर हुई एफ I R पर सरकार से मांग की कि इसकी उच्च स्तरीय जांच हो। धारा तीन सौ सात जैसा मुकदमा अध्ययनरत छात्रा पर लगाना न्याय संगत नहीं है। साहू समाज की बेटी को उचित न्याय नहीं मिला तो आगामी दिनों में समाज एकजुट होकर भोपाल कूच कर मुख्यमंत्री निवास का घेराव करेगा। वहीं प्रतिनिधिमंडल ने पूरे मामले को लेकर गुना पुलिस अधीक्षक से चर्चा भी की। गुना से राहुल चौरसिया की एक रिपोर्ट।
तीन सौ सात जो धारा बढ़ाई गई है, तीन सौ छब्बीस लगाया गया है, उसका फिर से विवेचना हो, फिर से जांच हो, उस धारा को वापस लिया जाए, सरकार खात्मा करे। नहीं तो सर्व समाज, साहू समाज गुना से अगले सात दिनों के अंदर आज पुलिस अधीक्षक से मिले मिलेंगे।
लगाया गया है, तो आप अभी सरकार से वर्तमान में क्या मांग करते हैं, क्या चाहते हैं?
सिर्फ हमारा इतना है, हमारी बेटी को रिहा किया जाए, वो निर्दोष है और जो दोषी है उसे सजा।
हर उस व्यक्ति के मन में जिसके घर में भगवान ने कन्या दी है। हम जानते हैं आज जो माहौल है वो इतना असुरक्षित है कि बहन बेटियां जब बाहर जाती हैं तो माता पिता को चिंता लगी रहती है कि वो कब वापस लौटेगी घर, और घर सही सलामत लौटेगी कि नहीं लौटेगी। ऐसा ही मामला हमने अभी सामने आया। ये जो घटनाक्रम आता है वो चार फरवरी को अचानक एकदम एक विस्फोटक स्थिति के रूप में सामने आता है कि चार फरवरी
अभी पहुंचा ही पहुंचा ही बात।
डम्मी लगा
को आ, संध्या साहू निवासी पिपरौदा खुर्द और नानाखेड़ी गुना, इस बच्ची के बारे में एक सोशल मीडिया पे ट्रायल चला कि उसने एक अजय धाकड़ नामी लड़के को बहुत बुरी तरह मारा है।
डम्मी फ्लाइट मोड लगा।
उसके परिवारों पर भी ऐसे आरोप लगे और तत्काल प्रभाव से उनको सबको उठा लिया गया। वर्तमान में ग्यारह लोग, चार महिलाएं, सात पुरुष, इसमें एक नाबालिग, ये सब जेल में हैं।
आपने जो इससे पहले आवेदन दिया था उसमें जो आपने अपनी मांग रखी थी, तो अभी तक उस आवेदन पे आप आपकी समाज को कोई आश्वासन सही नहीं मिला।
कोई आश्वासन नहीं मिला।
आपने गुना के जनप्रतिनिधियों से चर्चा करी, जनप्रतिनिधियों ने क्या आपके सामने बताया? आपको कुछ वो तो दिया होगा आश्वासन कि हम आपके करेंगे।
बस ये कहते हैं कि हम आपकी इस मांग को मुख्यमंत्री महोदय तक भेज देंगे, गृह मंत्री तक भेज देंगे।
तो अभी जो आप बता रहे हैं पुलिस अधीक्षक महोदय से मिलेंगे, तो आप क्या चाहते हैं उनसे मिलने के बाद में? क्योंकि